अवैध बालू कटाई रोकने गई पुलिस टीम पर हमला, जेसीबी चालक घायल। बिशनपुरा बालू घाट पर असामाजिक तत्वों का कहर, पुलिस ने चार नामजद सहित 40 पर दर्ज की प्राथमिकी। अमझोर थाना क्षेत्र के बिशनपुरा बालू घाट पर अवैध बालू कटाई रोकने गई पुलिस टीम पर भारी संख्या में असामाजिक तत्वों ने हमला कर दिया। घटना में पुलिस टीम के सभी सदस्यों ने सुरक्षित रूप से बचने का प्रयास किया, लेकिन इस दौरान एक जेसीबी चालक घायल हो गया। प्रत्यक्षदर्शियों के अनुसार पुलिस टीम के पहुंचते ही लगभग 50 लोगों ने घाट पर एकत्र होकर हमला शुरू कर दिया। पुलिसकर्मी जान बचाने के लिए वहां से भागने लगे, लेकिन इसी बीच जेसीबी चालक की गाड़ी एक पिकअप वैन से टकरा गई, जिससे वैन क्षतिग्रस्त हो गई और कुछ लोगों को मामूली चोटें भी आई, जिनका प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र में उपचार हुआ। घटना की जानकारी मिलते ही तिलौथू थाना की पुलिस टीम ने मौके पर पहुंचकर स्थिति को नियंत्रित किया। वहीं जिले के पुलिस कप्तान रोशन कुमार ने भी घटनास्थल पर पहुंचकर मामले की गंभीरता को देखते हुए तत्काल जांच शुरू करवाई। इस घटना से पुलिस विभाग में हलचल मच गई है और अब इस तरह की घटनाओं को रोकने के लिए सख्त कदम उठाने पर विचार किया जा रहा है। पुलिस ने इस हमले में शामिल होने के आरोप में चार लोगों के खिलाफ नामजद प्राथमिकी दर्ज की है, जिसमें बबलू कुमार रमडीरा, गुड्डू यादव कली बिघा, विशाल यादव कली बिघा और करिया विष्णुपुरा शामिल है। इनके अतिरिक्त करीब 40 अज्ञात लोगों के खिलाफ भी प्राथमिकी दर्ज कर जांच की जा रही है। फिलहाल पुलिस आय की कार्रवाई के लिए ठोस सबूत जुटाने में लगी है ताकि दोषियों को जल्द से जल्द न्यायालय के समक्ष पेश किया जा सके। पुलिस के अनुसार अवैध बालू कटाई की सूचना पर की गई इस कार्रवाई के दौरान हुए हमले में यह स्पष्ट होता है कि असामाजिक तत्व घाट पर अवैध गतिविधियों में लिप्त हैं और पुलिस की कार्रवाई में बाधा डालने का प्रयास कर रहे हैं। मामले की गंभीरता को देखते हुए पुलिस अब घाट पर सख्त निगरानी बनाए रखने के लिए विशेष टीमों का गठन कर सकती है।